Hello everyone, welcome to JCC English. तो ग्रामर basic to advance level तक पढ़ा जा रहा है, जिसमें आपका पार्ट है, अगला पार्ट है जो आपको नाउन के बारे में बताया गया था, फिर काइंड्स ऑफ नाउन के बारे में पहला पार्ट दिया गया था। अब दूसरा part noun, kind of noun दो प्रकार से हम देखेंगे, जिसमें आपका है countable noun और uncountable noun. तो आई होप अगर आप पूरा वीडियो देख लेंगे तो आज से आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कहीं भी आपको countable और uncountable को लेकर सारी आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। स्टार countable, मनी countable क्या होते हैं, ठीक है। तो आप वीडियो पे पूरा बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो पहले पार्ट में आपको काइंड ऑफ नाउन पांच प्रकार के बताए गए थे। अब दूसरे पार्ट में kind of noun, countable noun और uncountable noun, ठीक है, countable और uncountable. तो the nouns which we can count in number, तो जिस नाउन को हम संख्या में गिन सकते हैं that are called countable noun. Table, chair, tree, तो ये सब कैसे नाउन है। टेबल को हम संख्या में गिन सकते हैं, चेयर को गिन सकते हैं, trees can be counted, these are called countable noun. और इसका क्या होता है, ये सिंगुलर भी होते हैं और प्लूरल भी होते हैं। आगे आप पढ़ेंगे सिंगुलर एंड प्लूरल नंबर। तो प्लूरल नंबर केवल उन्हीं नाउन का होता है जो countable होते हैं। अब प्लूरल नंबर उन नाउन का नहीं होता है जो uncountable होते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कह रहा है uncountable noun, the nouns which we can not count in number, ऐसे नाउन जिनको हम नंबर में, संख्या में नहीं गिन सकते हैं, that are called uncountable noun. Oxygen, wood, milk, तो ये सब कैसे नाउन है, इनको हम संख्या में नहीं गिन सकते हैं, that are called uncountable noun, ठीक है। तो ये कहलाएंगे uncountable noun. Uncountable noun का प्लूरल नहीं बनता है, countable noun का प्लूरल बनता है। और इसके पहले आपको ये बता दिया गया था पांच प्रकार के नाउन, जहाँ पे आपके दो सी कॉमन और कलेक्टिव, यही दो नाउन होते हैं countable, बाकी के जो तीन आपको बताए गए थे वह होते हैं uncountable. इसको और डिटेल में यहाँ से देखते हैं। Countable that can be counted, जिन्हें हम गिन सकते हैं। जैसे बात करें वन टू थ्री फोर, इस तरह से हम गिन सकते हैं जिन्हें, उन्हें हम कहेंगे countable noun. और इसके लिए हम यूज करेंगे how many.
How many tables are there, वहाँ कितने मेज हैं, तो वन टू थ्री मेज को हम गिन सकते हैं। ठीक है, uncountable noun that can not be counted, जिसको गिना नहीं जा सकता है, जिन्हें हम गिन नहीं सकते हैं। वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से नंबर में हम जिन्हें गिन नहीं सकते हैं उन्हें कहेंगे uncountable noun. इसके लिए हम क्वेश्चन यूज करेंगे how much, how much milk in the glass, glass में कितना पानी है। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका जिसे हम संख्या में गिन सकते हैं countable, जिसे हम संख्या में नहीं गिन सकते हैं उन्हें uncountable. चलिए हम कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल के थ्रू हम देखते हैं, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए पहले हम बात करें वाटर। ठीक है, तो क्या हम one water, two waters, three waters कह सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं कह सकते हैं। यानी यह वाटर जो है नंबर्स में काउंट नहीं होता है, इसलिए वाटर हमारा क्या है, uncountable है, है ना। वाटर क्या है, uncountable. लेकिन हम बात करें one litre water, two litres water, three litres water, तो यहाँ लीटर वर्ड जो आपका है ये होता है countable. इसको हम कह सकते हैं one litre water, two litre water, two litres water, तो ये क्या है, ये हमारा है countable. ठीक है, इसको हम काउंट कर सकते हैं, ये कहलाएगा countable. तो वाटर वर्ड आपका uncountable, इसको हम संख्या में नहीं गिन सकते हैं। लीटर हमारा countable है, तो लीटर का यूज करेंगे तो वाटर यहाँ पे लीटर वाटर काउंट कर सकते हैं, तो ये countable है। सिमिलरली बात करें राइस, ठीक है, तो क्या हम one rice, two rices, three rices कह सकते हैं? क्या आप दुकान पर जाते हैं तो कहते हैं वन राइस दीजिए, टू राइसेज दीजिए, ऐसा नहीं कहते हैं। ठीक है, तो ये आपका होता है uncountable, इसको हम संख्या में नहीं गिन सकते हैं, ये हमारा है uncountable noun. ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें KG, one KG rice, two KG rice, three KG rice, मतलब one kilogram, two kilogram, three kilogram, तो ऐसा हम कह सकते हैं। तो किलोग्राम आपका है countable, तो ये हो जाएगा आपका countable. तो अगर किलोग्राम की बात करेंगे तो ये होगा countable. हाँ, अगर हम राइस के ग्रेन की बात करें, ग्रेन दाना, तो वन ग्रेन एक दाना, टू ग्रेन्स, थ्री ग्रेन्स, ऐसा हम कह सकते हैं। तो जो ग्रेन वर्ड है ये होता है countable. ठीक है, तो ये आपका ग्रेन वर्ड क्या है, ये है countable. तो हम कह सकते हैं two grains of rice, Two grains of rice, three grains of rice, four grains of rice. चावल के अगर हम ग्रेन दाने की बात करें, चावल के दाने की बात करें तो उसको हम काउंट कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको ग्रेन यूज करना, ग्रेन होता है काउंटेबल, राइस होता है uncountable. सिमिलरली शुगर की बात करें तो ऐसा हम नहीं कह सकते हैं one sugar, two sugar, three sugar, तो ये क्या है, uncountable है। लेकिन अगर हम बात करें, अगर हम बात करें शुगर ग्रेन की, ठीक है, शुगर ग्रेन, शुगर ग्रेन्स की बात करें तो ये आपका countable, क्योंकि ग्रेन हम गिन सकते हैं तो कह सकते हैं हम two grains of sugar, three grains of sugar, four grains of sugar. तो ग्रेन वर्ड शुगर ग्रेन आपका countable है, ठीक है। उसी प्रकार से स्टार की बात करें तो स्टार को हम गिन सकते हैं, वन स्टार कह सकते हैं, two star, two stars, three stars, four stars, number में हम काउंट कर सकते हैं, तो that is called countable noun, ठीक है। तो स्टार क्या होगा, countable noun होगा, ठीक है। इसको हम नंबर्स में गिन सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। अब बात करें मनी, पैसा, ठीक है, तो क्या हम कहते हैं वन <coughs> तो क्या हम कहते हैं money, one money, two money, three money, ऐसा हम नहीं कहते हैं या काउंट नहीं कर सकते हैं। तो मनी आपका होता है uncountable, ठीक है, मनी आपका है uncountable. लेकिन अगर हम बात करें कॉइन्स, सिक्कों की, तो उसको हम काउंट कर सकते हैं, one coin, two coins, three coins, तो ये कहलाएगा countable, यानी जो हमारे कॉइन है ये होंगे countable. या नोट की बात करें तो one note, three notes, two notes, five notes, तो ये हमारे होंगे countable, इसको भी हम गिन सकते हैं। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि जिसको हम नंबर्स में गिन सकते हैं, ठीक है, वो कहलाएंगे countable, जिसको नंबर्स में गिन नहीं सकते हैं वो कहलाएंगे uncountable. जैसे आपका राइस की बात होगी तो वन राइस टू राइस हम नहीं कह सकते हैं, uncountable. लेकिन राइस ग्रेन की बात करेंगे तो राइस ग्रेन आपका countable है, one grain of rice, two grains of rice, three grains of rice. तो आई होप कि आपको countable और uncountable noun पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट्स होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। इसके बाद हम तीसरे पार्ट को लेकर आएंगे जहां पे आपको बताया जाएगा कंक्रीट और अब्स्ट्रैक्ट नाउन के बारे में। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम आपसे अगले पार्ट में, तब तक के लिए थैंक्स।